मानसुन के समय की आम परिशानी होती है आख आना यानी जिसे आएपलियू भी कहते हैं ये तकलीब आखों के लाल होने से शुरू होती है और उसके साथ आख में खुजली, चुबन, कई बार सूजन भी आ जाती है आएपलियू जिसे एक कंजिक्टिव आईटेज भी कहते हैं अब ऐसे में महराश्टर की उपराजधानी में घर घर में आएपलियू जैसी बिमारियों से ग्रस्त है और इसका फैलाव तेजी से फैल रहा है इसी को ध्यान में रखते वे भारतिय जनता युवा मोर्चा के उपाध्यक्ष वेन रेड़ी की और से आज पांटरा बोड़ी इलाके में घर्वघर में जाकर लोगों को इसके बच्चा और फैलाव को रोकने की जानकारी दी गए साथ ही आखों को संक्रमान से बच्चा ने चश्मुका वितरंत किया गया जिसका लाव कई नागरीकों ने उठाया नमस्कार सात्या हाली में सबको पता है कि कॉंजिक्टिवाइटिस जो आखों की जो तकलिफ है सबको आ रही है हमने देखा है कि हर जगह पर आखों की जो तकलिफ है सबको बढ़ रही है मेरा ओफिस में भी लोगों को है बाहर में भी है तो उसके वज़े से लोगों को बहुत तकलिफ हो रही थी और हमारे उपमुक्य मंत्री माननिय देवेंद्र फडनेस जी ने भी बोला है जितना हो सा कि मेडिकल एड मदद करना चाहिए तो उसी को नजर रखते हुए हमने आज पांडरा बोडी में जिनको भी यह आख आई है उनको चेश्मा और दबाई वाटप करने पे आया है हमने चेश्मा पूरा जिन जिन को आया है और जिन जिन को नहीं आया है उनको भी वाट अप किया है ताकि उसके वज़े से किसी और को भी ज्यादा तकलिफ ना हो क्यूंकि यह कैसा होता है एक से दुसरे को होने वाली बीमारी है तो हमने सुचा है कि इसको इसी तरीके से रोक लिया जाए तो उनको चेश्मा देने पर क्या होगा कि वो दुसरे को देखेंगे नहीं पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं ये पहले पाए सचिन लाइफस्टाइल, रमानगर, शताब्दी चोग, बेलत रोडी रोड, नाकपूर